कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आपका crash course 90 डेज वाला जो पैटर्न मैंने चलाया है उसकी अगली वीडियो है और इस वीडियो का मतलब देने का मेरा इंटेंशन ये है कि आज की क्लास आपकी आज ही एंड होनी चाहिए। यानी मैं ये कभी नहीं चाहूँगा कि आप इसको पोस्टपोन करें, आप इसको एक दिन डिले करें, दो दिन डिले करें, सोचेंगे कि यार सर ने कराई दिया, डाउनलोड करके रख लेते हैं, बाद में देखते रहेंगे। ऐसा बिल्कुल मत करना, क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि नाइन्टी डेज़ का मतलब नाइन्टी होना चाहिए। भले ही रात के दो बजे बैठ के आप लोग टॉपिक बनाओ, एक बजे बैठ के टॉपिक बनाओ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला मुझे। आपकी क्लास आज है तो आज ही इसको कंप्लीट करो, नेक्स्ट क्लास आने से पहले आपका ही तैयार होना चाहिए, ठीक है। लास्ट क्लास में देखिए ये चीज़ें ऐसी है ना बच्चों, ये एक प्रकार की जड़ी बूटी है, संजीवनी है आपके लिए। अब जैसे मृतक आत्मा में जान डालने वाली ये जो मैं चीज़ें दे रहा हूँ आपको, ये आपके लिए मान के चलिए फ़ायदा तो पहुँचाएंगी ही पहुँचाएंगी, जिस स्तर से भी पहुँचाएंगे, क्योंकि अभी आपका फोर्थ डे है और आप सोचिए अभी 86 डेज और आने हैं और 86 डेज का ये मतलब होगा कि आपकी जो मतलब चीज़ें हैं वो बहुत बेहतर तरीके से बहुत आगे की ओर निकल रही हैं, ठीक है। देखना लास्ट क्लास में जब मैंने एक चीज़ कराई थी उसमें कुछ कंफ्यूजन था कई बच्चों को। एक सिंचाई अनुसंधान संस्थान यानी इरिगेशन रिसर्च इंस्टीट्यूट आईआरआई, ठीक है, ये कहाँ है? रुड़की बहादराबाद। अब जो शिफ्टिंग का मैंने जिला सीरीज में बताया था 1946 में ये कहाँ शिफ्ट हुआ था? बहादराबाद रुड़की में, ठीक है। अगर आपको 1946 ऑप्शन में दिखता है तो आप 1946 की ओर जाना, क्योंकि लास्ट क्लास में जब मैंने आईआरआई के बारे में बताया था, एक जगह भी जिस जगह से मैंने इसको पिक किया था 1945 उसने लिखा था, बट मैक्सिमम जब मैंने इसको अच्छे से रिसर्च किया तो 1946 कर देना उसको साथ में ऑब्लिक करके। किसी केस में अगर 1946 ऑप्शन नहीं आया पेपर में तब 1945 आपको करना है, यानी सिंचाई अनुसंधान संस्थान। दूसरा, नैनीताल में जो गोल्फ कोर्स की स्थापना है, अब देखिए इसके भी कंफ्यूजन है, गोल्फ कोर्स। अब बच्चों ने ये कहा सर 1926 है साइट पे, एक साइट मैंने पकड़ी उसमें 1936 है, तो दोनों को क्या करना है आपको ऐसे ऑब्लिक करके, क्योंकि दोनों ऑप्शन नहीं आएंगे आपके इसके कोर्स मतलब इतने क्लोज वाले, तो गोल्फ कोर्स 1926 और 1936 दोनों ही ऑब्लिक में करना है, ठीक है। ये था आपका। अब देखिए इससे आगे हम बढ़ते हैं। अब आपके एग्जामिनर को लगा यार इन बहुत बेहतरीन छात्र बन रहे हैं, बहुत चालाक बन रहे हैं, सोच रहे हैं कि 90 डेज मतलब आपका एग्जामिनर हंस रहा होगा कि 90 डेज पढ़ के एग्जाम निकाल लेंगे, ये बड़े आए हैं। ऐसा नहीं है, एग्जाम निकालोगे भी टॉप भी कर जाओगे, कोई नहीं जानता कि किसी की किस्मत कब पलट जाए। एक क्वेश्चन मेरी आत्मा कहती है वर्ण विच्छेद वाला देख के जाना, ठीक है, वर्ण विच्छेदन यानी इसका क्या मतलब है। सपोज आपको कोई क्वेश्चन आता है वहां, जैसे उसने एक शब्द लिखा विद्यालय, क्या लिखा विद्यालय, ठीक है, ये लिखा और कहा आपका इसके वर्ण विच्छेदन क्या होगा। अब इसमें कैसे ये चीजें करनी है, सिंपल सी बात है, आपको मात्राओं का ज्ञान होना चाहिए। यानी सबसे पहले आप देखना कि मात्राओं को कैसे किया जाता है। जैसे ये देखो, इसको आप कैसे तोड़ोगे, ये क्या है, वो है, वो के साथ कैसी मात्रा है, छोटी ई की मात्रा। तो सबसे पहले आप क्या लिखते हैं, वर्ण लिखते हैं, वो लिख दिया। वो के साथ क्या है, छोटी ई की मात्रा, छोटी ई को आप ऐसे दिखाते हैं, तो ये कंप्लीट हो गया, वी कंप्लीट हो गया, ठीक है। उसके बाद विद्यालय, अब ये है, इसको दो प्लस या होगा, क्योंकि ये या है ना, विद्या, या आ रहा है ना, तो या तो आएगा ही, तो या से पहले क्या आ रहा है, दो, दो के बाद क्या आ रहा है, या, ऐसी तो आ रहा है ना, यानी एक प्रकार की विद्या तक हो गया। अब लय आ रहा है, लय मतलब एक, मतलब विद्या, जैसे आपने या लिखा, या के बाद आ भी आएगा, ये तो विद्या या बन गया, और किसकी मात्रा यहाँ पर, आ की मात्रा है, ठीक है, विद्या यहाँ। अब देखो लय, लय मतलब लौ, लौ में लौ, लौ के साथ क्या की मात्रा आती है, औ की, ठीक है, ये, और लास्ट में यो, यो के साथ क्या आएगा, औ आएगा, यो के साथ क्या आएगा, और इस प्रकार से जो मैं कह रहा हूं वर्ण विच्छेदन वाला जो है आपको ये आना चाहिए। जैसे एक एग्जांपल मैंने इसके अलावा और पकड़ा, आपने सपोज सर्वमान्य का कर देना है, क्या, वर्ण विच्छेदन सर्वमान्य, मतलब ये मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको मैंने crash cource में बोला कि इसका वर्ण विच्छेदन पेपर में आएगा, ऐसा नहीं, ये आपको एक हिंट है कि आपको वर्ण विच्छेदन वाली चीजें करनी है पेपर में आने से पहले, जाने से पहले, ठीक है। जैसे सर्वमान्य, सर्वमान्य में देखो सबसे पहले सौ है, तो सबसे पहले वर्ण लिखोगे, इस सौ के साथ क्या है आपका जुड़ा हुआ, अ है, जुड़ा है, तो ये हो गया। अब स वाला काम तो हो गया, अब किसका काम आ गया, वो। अब इसको पढ़िए तो सर्व, सर र व, पहले र बोलते हैं आप, ठीक है, सर्व, तो र को पहले बोलते हैं तो र आप लिखोगे सर्व, ये हुआ। अब देखिए र हो गया, अब र के बाद क्या आता है आपका, व है, व, व के साथ क्या होगा, व अ, अच्छे से बोलो, व व, व के साथ क्या है, अ है। अब देखो यहां तक हो गया, अब ये वाला भी कंप्लीट हो गया। अब आता है आपका मान्य, ठीक है, माँ, माँ मतलब पहले मौ की मात्रा, मौ के साथ मतलब मौ वर्ण, मौ के साथ क्या है, आ है, तो माँ भी हो गया, ठीक है। अब क्या आता है, न्य, आधा नौ और य, तो आधा नौ और य मतलब एक नौ है, नौ के साथ अब कोई भी आधा है तो उसके यहाँ औ नहीं माना जाता है, ठीक है, ये आधा है, इसके बाद इसके साथ औ नहीं माना जाता जब आधा होता है, तो फिर मान्य भी नौ भी हो गया, और लास्ट का क्या होता है, यो प्लस औ, यो प्लस ओ। इस तरीके से आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि सर्वमान्य का जो आपका वर्ण विच्छेदन होगा इस प्रकार से। अब आप कहोगे सर हम कौन सा तरीका इसके लिए अपनाएं जिससे हम लोग की वर्ण विच्छेदन कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, आपको क्या करना है, जो अ आ इ ई है ना, जैसे ये होते हैं, तो आप जो व्यंजन होते हैं क ख ग घ, तो उसमें क्या करोगे, जैसे आपका ये लिखा है, ये जैसे ये, ये लिखा आपने, खा लिखा है, खा में किससे मिलके बना है, ख प्लस आ की मात्रा, यानी आपको ये मात्रा चेक करनी है कि किसके पीछे क्या बना है। जैसे मैंने मी लिख दिया, मी किससे बना है, छोटी ई की मात्रा माँ के साथ, तो म प्लस छोटी ई, यही तो बना है ना। तो आपको इन शब्दों को देखना है, शब्द वाइज बढ़ोगे, डायरेक्टली उड़ के नहीं चलोगे कि विद्यालय में हम चेक कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं। तो आपको तुरंत से क्या करना है, उसमें तोड़ना आना चाहिए। यानी लॉ है तो लॉ प्लस अ मिलके, और ला होता तो क्या, अगर यहाँ पे ला होता तो ला किसके मिलके बना होता, ला प्लस आ, यानी क्योंकि इसमें आ की मात्रा है। ली होता तो कैसा होता, बड़ी ई की मात्रा है तो ला प्लस बड़ी ई, ठीक है। लू अगर होता तो कैसे बना बना होता, ला प्लस छोटी यू की मात्रा। यानी आपको एक चीज ध्यान रखनी है, जो ये भी जो भी शब्द दिए होंगे उसमें ये देखना कौन सी मात्राओं का प्रयोग किया, क्योंकि ये वर्ण विच्छेदन वाला चैप्टर है, अभी पूरा तो कराया नहीं जा सकता, ऐसे तो हजारों वर्ड होंगे। मैंने आपको यहाँ पर हिंट दे दी है कि आपको वर्ण विच्छेद वाला चैप्टर में जो क्वेश्चन होंगे वो प्रैक्टिस करनी होगी, और वर्ण विच्छेदन से क्वेश्चन आने की संभावना हमेशा बनी रहती है। आप किसी भी कहीं भी एग्जाम में चले जाइए, वर्ण विच्छेदन से क्वेश्चन आता है। अब आपके एग्जामिनर को लगा ये जो हमारे बच्चे हैं ये देखते हैं इनको कि यार ये कर क्या रहे हैं, मतलब घर में हम इनको इतना समय देते हैं, पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं। अब उनको क्या पता, वो क्या जानते हैं कि इनको कौन सी घुट्टी पिलाई जा रही है, कौन सी जड़ी बूटी इनको मिल रही है, जिनकी इन जिनके माध्यम से इनकी मृतक आत्मा में पुनर्जीवन होगा, फिर से इनकी आत्मा जागृत होकर फिर से पढ़ने बैठ रही है। वो समझ ही नहीं रहा एग्जामिनर, एग्जामिनर तो समझ ही नहीं रहा, लेकिन उसको ये नहीं पता कि ये जो छात्र हैं बहुत चालाकी से बहुत सिंसियर होकर अब धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे और इनके कॉन्फिडेंस के लेवल को बूस्टअप मिलने लग गया। बूस्टअप मिल रहा तो उसने कहा यार एक काम करता हूं, इनको पकड़ के द्विज व्यंजन से क्वेश्चन डाल देता हूं, देखता हूं बड़ा वर्ण विच्छेदन करने के बाद द्विज व्यंजन कर पाते हैं या नहीं करते हैं, ठीक है। यानी कौन सा व्यंजन, द्विज व्यंजन। तो क्वेश्चन क्या आएगा, द्वित व्यंजन किसको कहते हैं, द्वित व्यंजन, ठीक है, द्वित व्यंजन या या इसी को बोला बोलेगा व्यंजन द्वित्व, ठीक है, द्वित्व। ये इनमें से कौन सा एक व्यंजन द्वित या द्वित व्यंजन वाला शब्द है, ऐसे क्वेश्चन पूछूंगा और ये पक्का फेल होंगे और इनको मैं बढ़ने ही नहीं दूंगा आगे। ये आपके एग्जामिनर की थिंकिंग है, लेकिन आप तो उससे आगे निकल गए, उसके मेंटल लेवल को आपने पढ़ लिया, उसको रीड कर दिया, आपने तुरंत से कहा हम इसको भी इस बार तैयार करके जाएंगे। तो हमेशा याद रखना द्वित व्यंजन क्या होते हैं, एक ऐसे शब्द जैसे देखो बच्चा, लट्टू, कद्दू, ठीक है, पत्ता आदि। अब देखिए इनको बोलते हैं द्वित व्यंजन, जहां आपको सेम चीज यानी क्या दिखेगी, एक व्यंजन दिखेगा, जैसे चौ है, इसके साथ कोई दूसरा इसी का व्यंजन दिखेगा, जैसे च आधा फिर चौ पूरा। लट्टू है ना, ये लट्टू ऐसे नहीं बनता, ये लटटू बनता है, ल फिर ट फिर टू। जैसे कद्दू है, कददू, क फिर द फिर दू, ठीक है। इसी प्रकार से पत्ता, प फिर त त, यानी त दो आ रहे हैं, यानी आपके सिमिलर व्यंजन होंगे और आपस में चिपके होंगे, तो ऐसे व्यंजनों को बोला जाता है द्वितीय व्यंजन। एग्जाम्पल जैसे, जैसे बच्चा है, बच्चे में क्या क्या है आपका, एक तो ये चा है, दूसरा भी चा है। लट्टू में क्या है, लटटू बनता है, ठीक है, एक टा है, दूसरा भी क्या है, टा है। कद्दू में क्या बनता है, कददू, यानी एक द है फिर दूसरा भी द है। पत्ते में क्या बनता है, एक ता है, दूसरा भी ता है। कहने का ये मतलब है जब आपके ऐसे शब्द यानी ऐसे शब्द देखें जहां पर कोई व्यंजन रिपीट हो रहा हो, यानी आपके बच्चा में रिपीट हो गया चा व्यंजन, लट्टू में, और सिमिलर है साथ में होने चाहिए, लट्टू यानी लट्टू है तो लट्टू होता है, ठीक है, कद्दू कद्दू यानी कद्दू, उसके बाद पत्ता यानी बच्चा जच्चा, ये सब के सब क्या है, द्वितीय व्यंजन के एग्जाम्पल है। और आपके एग्जामिनर ने कहा यार अब मेरे बस की नहीं है इनसे ये वर्णमाला से क्वेश्चन पूछने की, और हमने भी कहा सर हमारे भी बस की नहीं है वर्णमाला पढ़ने की, और हम भी अब वर्णमाला पढ़ेंगे ही नहीं। इसका क्या तात्पर्य हुआ, डे फोर की क्लास आते आते वर्णमाला की क्वेश्चन देखने की जरूरत ही नहीं है। यानी एक ऐसे पैटर्न पे मैं आपको आगे लेके चल रहा हूं जहां आपका सिलेबस भी पूरा होगा, जहां आपको क्वेश्चन का पैटर्न भी पता चलेगा, जहां आपको रटंती विद्या फलंती नहीं की कॉन्सेप्ट से दूर भी रहना होगा। यानी हमारी रटने की क्षमता जो है, प्रवृत्ति जो है, वो निकाल के हम इंजॉय करते हुए शिक्षा को लेके चलेंगे, और जहां तक इंजॉय होगा, जहां तक मनोरंजन क्लास में होगा, उतना ही बेहतर आपके लिए आने वाले एग्जाम में होगा, ठीक है। अगला देखिए, उसने कहा इनको एक चीज पूछ लेता हूं, यानी एक ऐसा ही चीज जो कई बच्चे नहीं जान पाते हैं, जिनकी ग्रामर वगैरह जो होती है, व्याकरण का लेवल पहले मतलब जब बचपन में छोटी क्लास में उन्होंने नहीं पढ़ा होता, तो परिभाषा के रूप में उनसे पूछ लेता हूं, और परिभाषा के रूप में पूछते उसने क्वेश्चन क्या कर दिया, लिख लीजिए, ऐसे सब ऐसे बिंदी ना, ऐसे लिखो, शब्द के अर्थ को सही रूप देने हेतु, अर्थ को सही रूप देने हेतु वर्ण के नीचे जो बिंदी लगती है, बिंदु लगता है, बिंदु लगता है, कहलाता है नुक्ता चिन्ह। क्या कहलाता है? नुक्ता चिन्ह। यानी एटलीस्ट आपको यह पता चल गया कि नुक्ता चिन्ह भी कुछ होता है। जैसे एग्जाम्पल, जैसे एग्जाम्पल के अंदर लिख लीजिए नुक्ता चिन्ह किसको कहते हैं। जैसे मैंने क लिखा, इस क का अर्थ अलग है, अगर यहां मैंने ये लिख दिया तो इस क का अर्थ अलग हो जाएगा। जैसे ख लिखा, ये अलग हो गया। ग लिखा, नॉर्मल ग और इसमें अंतर है, ठीक है, इसके अंदर बिंदी, और इसके अलावा दो और लिख देता हूं, ज और फ, ज फ, ठीक है, ये दो, यानी इन नीचे जो बिंदी लगी है इन्हीं को बोला जाता है नुक्ता चिन्ह। तो इस परिभाषा को ध्यान में रखना, और परिभाषा को ध्यान में रखने के साथ साथ अर्थ भी अलग हो जाते हैं, इनके अलग होते हैं। और याद रखना नुक्ता बिंदु जो है किस भाषा से लिया गया। अगला क्वेश्चन लिखो, नुक्ता बिंदु किस भाषा से लिखा गया है? अरबी भाषा से। नुक्ता बिंदु किससे लिया गया है? अरबी भाषा का शब्द है, ये भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। अब इसके अलावा जो नुक्ता वर्ण के प्रयोग किए हैं बेसिकली इन्हीं को माना जाता है। और अगर क्वेश्चन कभी इस प्रकार से आता है, उसने ये कहा यार ये तो रट के आए हैं, मैं समझ रहा हूं कि इसको कोई ना कोई study with yogesh पढ़ा रहा है, और मैंने भी चलो आज एग्जाम मैंने भी इस भाई की क्लास देख ली, सोच रहा होगा, क्या पता देखता हो, कोई नहीं जानता यहाँ, ठीक है। हो सकता है उसने कहा इसने तो चलो पढ़ा दिया बच्चों को इस तरीके से कि ये रट के चले जाएं, और उसने क्वेश्चन लास्ट में क्या कर दिया, इनमें से कौन सा एक अरबी वर्ण का एग्जाम्पल है, बहुत चालाकी से इनमें से कौन सा एक अरबी वर्ण का एग्जाम्पल है, ऑप्शन दे दिया ज फ ख, ये भी फ लिख दिया, यहां बिंदी लगा दी। देखो इतनी चालाकी से उसने क्या कर दिया, इनमें से कौन सा एक अरबी वर्ण है, यानी उसने तुरंत उसमें क्या लगा दिया, नुक्ता चिन्ह लगा दिया, और आपके मेंटल लेवल को उसने पढ़ लिया और आपने उससे पहले ही हमने मेंटल लेवल उसका पढ़ लिया, यानी हम दोनों की जो मेंटल लेवल है वो मिल चुकी है, तो हमारा क्वेश्चन गलत होने से रहा, ठीक है। ये भी आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। अब हमने कहा हिंदी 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 हिंदी, सर बकवास हो रही है हिंदी, कितना हम पढ़ेंगे हिंदी, कोई पढ़ने की चीज़ है, बार बार यही पढ़ाते रहते हो। मैंने कहा और पढ़ाऊंगा, जितना है उतना पढ़ाऊंगा जब तक हिंदी में 20 में से 18-17 का स्कोर ना कर पाओ। अगला क्वेश्चन लिखो, संविधान द्वारा हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार कब किया गया? संविधान द्वारा हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार, राजभाषा के रूप में स्वीकार कब किया गया? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसीलिए हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को मनाया जाता है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को इसको स्वीकार किया गया। अगला लिखो, हिंदी भाषा की उत्पत्ति हुई, हिंदी भाषा की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? संस्कृत। हिंदी भाषा की उत्पत्ति किससे हुई है? संस्कृत से हुई है। अगला क्वेश्चन लिखो, संविधान में मान्यता प्राप्त भाषाओं की संख्या कितनी है? संविधान में, क्योंकि पेपर ऐसा नहीं कि सब हल्की टॉफी क्वेश्चन बनाओ, संविधान में मान्यता प्राप्त भाषा, प्राप्त भाषा कितनी है? 22, ठीक है, 22 भाषा मान्यता प्राप्त हैं। अब जो है कभी-कभी आपके एग्जामिनर का माइंड खिसक गया और उसने इनमें से पूछ दिया, इनमें से कौन सा एक संविधान के 22 भाषाओं में सम्मिलित नहीं है? नेपाली, अंग्रेजी, संस्कृत, इसके अलावा मराठी। तो सर ने क्या पढ़ा, दिमाग काम नहीं कर रहा। तो बच्चों ये खुद चीजें समझने की हैं, एक बार देख लेना 22 की 22 भाषाओं को। क्लास में क्वेश्चन अगर आ गया पेपर में, मैं ये नहीं बताऊंगा कि मैंने नहीं पढ़ाया, मैं कहूंगा ये देखो मैंने कहा था कि चेक कर लेना। 22 भाषाओं को देखना और याद कैसे करोगे, इंडिया का मैप खींचना, वहां पे साइन लगा देना कि किस जगह पे कौन सी भाषा बोली जाती है। मैक्सिमम पोर्शन आपका कवर हो जाएगा, चाहे मराठी हो, गुजराती हो, राजस्थानी हो, कोंकणी हो, संथाली हो, मैथिली हो, ये सब कवर हो जाएगा आपका, बहुत ईजिली आप समझ जाओगे। तो 22 भाषाएं कौन सी अनुसूची में है? आठवीं अनुसूची में। कौन सी अनुसूची? आठवीं अनुसूची में। अगर कभी क्वेश्चन आता है कि संविधान में जो 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया कौन सी अनुसूची में किया गया? आठवीं अनुसूची में, ठीक है। अगला लिखो, भाषा का उद्गम किस आधार पर माना जाता है? ध्वनि, ठीक है। भाषा का उद्गम बेसिकली ध्वनि, ध्वनि के आधार पर माना जाता है, ठीक है। ध्वनियों के आधार पर लिख देना, भाषा का उद्गम माना जाता है, ठीक है। अगला लिखो, भाषा को लिखित रूप प्रदान करने हेतु निर्धारित चिन्ह क्या कहलाते हैं? लिपि। भाषा को लिखित रूप प्रदान करने हेतु, भाषा को लिखित रूप प्रदान करने हेतु निर्धारित चिन्ह, निर्धारित चिन्ह क्या कहलाते हैं? लिपि कहलाती है, ठीक है, यानी लिपि। अगला क्वेश्चन लिखो, भाषा का क्षेत्रीय रूप क्या है? भाषा का क्षेत्रीय रूप, भाषा का क्षेत्रीय रूप, क्षेत्रीय रूप क्या है? अपने आप में बोली, ठीक है। भाषा के क्षेत्रीय रूप को क्या बोला जाता है? बोली बोला जाता है। अगला क्वेश्चन लिखो, हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं? हिंदी की उपभाषाएं, हिंदी की उपभाषाएं कितनी है? हिंदी की उपभाषाएं पांच हैं, ठीक है। हिंदी की कितनी उपभाषाएं? पांच है। बच्चों देखो, क्लास पढ़नी है, अच्छे से तैयार करके जाना है। अब यार देखो, तुम्हारा तैयारी कर रहे हो, सोना बाबू मोना बाबू यहाँ तैयारी में लगे पड़े हैं, थोड़ा इंतजार है, पटवारी दरोगा कुछ तो बनेंगे, उसके बाद एंगेजमेंट करेंगे, शादी करेंगे, ब्याह करेंगे, ये सब सपने हैं आपके। अभी मेहनत करोगे तो सब चल जाएगा, वरना सोना बाबू मोना बाबू में ही रह जाओगे। अभी के टाइम पे जितना है अपना एफर्ट दे सकते हैं और अभी ही मेहनत करते हैं। हिंदी की पांच उपभाषाओं के नाम, कौन कौन सी उपभाषा है और कहाँ पे कौन सी बोली जाती है, ये भी आपको आना चाहिए। तो पांच उपभाषाओं के अंदर लिख लीजिए। पूर्वी हिंदी, पहला क्या लिखोगे? पूर्वी हिंदी, फर्स्ट लिखोगे पूर्वी हिंदी। सेकंड लिखोगे आप लोग कौन सी? राजस्थानी। तीसरी लिखोगे पहाड़ी, राजस्थानी। तीसरी कौन सी लिखोगे? पहाड़ी। चौथी कौन सी लिखोगे इसके अलावा? पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी। और पांचवी कौन सी लिखोगे? मगधी या बिहारी हिंदी, ठीक है। इनको बोला जाता है, इधर दिख रहा होगा मेरे ख्याल से, ठीक है, इस पोर्शन पे भी, हाँ बिहारी हिंदी, चलो कम दिख रहा होगा आपको, मैं आगे लिख दूंगा। तो हिंदी की पांच उपभाषाओं में निम्नलिखित में से कौन सी हिंदी की उपभाषा के अंदर सम्मिलित नहीं किया जाता है, ये आना चाहिए आपको। पूर्वी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, बिहारी। अगला क्वेश्चन उसने पूछा, इनमें से कौन सा एक पूर्वी हिंदी के अंदर सम्मिलित किया जाता है? अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी के हिस्सा है, ठीक है। अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। क्या अब ये कैसे याद करोगे, जो जहां बोला जाता है भारत का मैप डालना, देखना कि बघेलखंड कहाँ पड़ता है, अवध कहाँ पड़ता है, छत्तीसगढ़ कहाँ पड़ता है, इंडिया के मैप में देखना, ये पूर्व का पोर्शन है तो पूर्वी होगी। राजस्थानी, राजस्थान यानी राजस्थान का जो इलाका वहां राजस्थानी हिंदी, ठीक है। तो कौन कौन से आएगी राजस्थानी के अंदर, जो लिखो जयपुरी, मारवाड़ी, मेवाती और मावती, ठीक है। क्या क्या लिखोगे, पहला जयपुरी, मारवाड़ी, ठीक है, इसके अलावा मेवाती, इसके अलावा मालवी, ठीक। ये अपने आप में किसके अंदर आती हैं, राजस्थानी हिंदी के। अगला लिखो पहाड़ी, गढ़वाली, कुमाऊनी और हिमाचली हिंदी, गढ़वाली, कुमाऊनी और हिमाचली, ये किसके अंदर आएंगे अपने आप में, हिमाचली। किसके अंदर आएंगे, पहाड़ी हिंदी। इसके बाद आता है पश्चिमी, यानी पश्चिमी भाग देखना भारत के मैप का, वेस्टर्न पोर्शन। तो वेस्टर्न में कौन कौन सा आएगा, खड़ी बोली, हरियाणवी, एक लिखो खड़ी बोली, सेकंड लिखो हरियाणवी, तीसरा लिखो कन्नौजी, चौथा लिखो ब्रज भाषा, ठीक है, चौथा लिखो ब्रज भाषा। और अंतिम जो लिखना है आपको बिहारी में लिखो भोजपुरी, मैथिली और मगही, भोजपुरी, भोजपुरी, मगही और इसके अलावा अंतिम क्या लिखोगे, मैथिली। तो ये आपको ध्यान रखने वाली चीज है। इनमें से कौन सा एक पूर्वी हिंदी का हिस्सा है, इनमें से कौन सा पश्चिमी हिंदी का हिस्सा है, इनमें से कौन सा पहाड़ी हिंदी का हिस्सा है, हिंदी की पांच उपभाषाओं को किन किन में बांटा जाता है, इस तरीके से घुमा फिरा के दाएं बाएं ऊपर नीचे जहां से कान पकड़े उस कान को दे देना, ऐसा कर देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, कितने एंगल से क्वेश्चन पूछेगा, पूछ ले वाले यार, फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। आज करो काम, मेहनत करो, मैं हूं साथ में, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। चाहे बसंत भट्ट जी हो, शुभम लोहनी हो, श्वेता भट्ट उनियाल हो, जितने भी बच्चे हैं, रजत सरियाल हैं, ये सब पढ़ने वाले बच्चे हैं, लगे हैं, सभी पढ़ने वाले बच्चे हैं, जिसका नाम आ गया मुंह पे उसका बोल दिया, ठीक है। अब ये मत कह देना सर हमारा नाम नहीं लिया, सबका लिया जाएगा। अगला देखो, लिखित भाषा जो है ये तो छोड़ दो, देवनागरी लिपि की भाषाओं के नाम। अगला क्वेश्चन होमवर्क में आपका ये होगा, इनमें से कौन सा देवनागरी, इनमें से कौन सा देवनागरी लिपि में लिखा जाता है, यानी देवनागरी लिपि में लिखित भाषा होमवर्क के रूप में ही चेक कर लेना कौन कौन सी है, ठीक है। यानी कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, इसको तैयार कर लेना। इसके अंदर आपको क्या क्या चेक करना है देवनागरी लिपि में लिखने वाली भाषाओं के अंदर, ये चेक करना, हिंदी, मराठी, इसके अलावा जो भी है देवनागरी लिपि में कौन सी लिखी जाती है सब देखना, ठीक है, हिंदी, संस्कृत, मराठी। अगला क्वेश्चन लिखो, केंद्र सरकार की ओर से, केंद्र सरकार की ओर से, केंद्र सरकार की ओर से करेंसी नोट कौन जारी करता है? केंद्र सरकार की ओर से करेंसी नोट, करेंसी नोट कौन जारी करता है? Reserve bank of India, RBI, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जारी करता है। इसकी स्थापना खुद चेक करोगे, ठीक है, सब पढ़ा रखा है क्योंकि समिति, अब इसलिए यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि आने के चांसेस कम है। और इसका राष्ट्रीयकरण, नेशनलाइजेशन, इतना बता दे रहा हूँ। 1949 के आसपास राष्ट्रीयकरण हुआ था। अकवर्थ कमेटी कुछ ऐसा ही है, ध्यान नहीं आ रहा। स्थापना कहीं 1 अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस के आसपास होगी, चेक कर लेना, ठीक है। तो ये मैं खुद नहीं बताऊंगा, इतनी चीजें खुद करनी पड़ेगी। अगला लिखो, मांग जमा से आप क्या समझते हैं, यानी डिमांड, यानी डिमांड जो होती है, यानी मांग जमा, डिमांड जो सेविंग कहते हैं, मांग जमा, इनमें से कौन सा एक मांग जमा का हिस्सा है? तो मांग जमा एक ऐसे अकाउंट को बोला जाता है जिसमें पैसे आप जब चाहें डाल सकते हैं, जब चाहें निकाल सकते हैं। एग्जांपल सेविंग अकाउंट लिख लीजिए। इसमें लोगों को जिस खाते से अपनी आवश्यकता अनुसार धन निकालने की आ, मतलब क्या हो, सुविधा हो या आवश्यकता हो, यानी लोग अपनी आवश्यकता के अनुसार जिस खाते से अपना पैसा निकाल सकते हैं, इसमें लिखते हैं उसको मांग जमा कहते हैं, ठीक है। लिखो, लोग अपनी आवश्यकता अनुसार जिस खाते से पैसा निकाल सकते हैं, या लोग जिस अपनी आवश्यकता अनुसार जिस भी खाते से क्या कर सकते हैं, धन निकालने की सुविधा उनको मिलती है, वो क्या कहलाती है, मांग जमा कहलाती है। अगला क्वेश्चन लिखो, अनौपचारिक क्षेत्र के ऋण के अंदर आप किसको सम्मिलित करेंगे? अनौपचारिक, इनफॉर्मल, ठीक है, क्षेत्रक ऋण। देखो यानी इनमें से कौन सा एक अनौपचारिक क्षेत्र का ऋण कहलाता है? उधार। अनौपचारिक कोई मतलब है ही नहीं, जैसे आपने दोस्त से ले लिया, बोला यार एक जो है गर्लफ्रेंड को कुछ देना है गिफ्ट, इतने रुपए दे दे, हजार, दस हजार, पंद्रह हजार, ठीक है, इतने तो खैर नहीं देगा, बेरोजगारी में कहाँ से देगा, लेकिन कोई भरोसा नहीं है आजकल के आशिकों का, वो कुछ भी कर जाते हैं, ठीक है, सोना बाबू मोना बाबू जो भी है। तो दोस्त से ले लिया आपने, किसी साहूकार से ले लिया, किसी साहूकार, किसी व्यापारी से ले लिया, ठीक है। इसके अलावा क्या हो सकता है आपका, मतलब दोस्त, साहूकार, व्यापारी, कोई रिश्तेदार हैं आपके, वो तो देंगे नहीं खैर, लेकिन फिर भी लिख लो, क्या पता क्वेश्चन के एग्जाम्पल किस क्वेश्चन के दृष्टि से रिश्तेदार आपके काम आ जाए। और ये जो होते हैं आदि कर दो, यानी जो कोई मतलब लीगल सिस्टम नहीं है, आपने कहा कोई रिकॉर्ड नहीं है, उसको बोलते हैं अनौपचारिक। जबकि औपचारिक में प्रॉपर फॉर्मेलिटीज होंगी, जैसे बैंक, औपचारिक क्षेत्र का ऋण क्या होगा, बैंक होगा, ठीक है, औपचारिक क्षेत्र का बैंक हो गया, एलआईसी वाले जो होगी कंपनी होगी, कोई लाइफ इंश्योरेंस कंपनी से भी लोन वगैरह मिलता है ना, तो इस टाइप की जो चीज़ होती हैं। अगला क्वेश्चन आपने लिखना है, बहुराष्ट्रीय कंपनी किसके कहते हैं, ठीक है, एक डेफिनेशन के रूप में क्वेश्चन आते हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनी, मल्टीनेशनल कंपनी लिखो किसको कहते हैं, जिसका एक या एक से, जिसका एक से अधिक देशों में क्या होता है, अपने आप में उत्पादन पर स्वामित्व नियंत्रण होता है। तो बहुराष्ट्रीय कंपनी, तो लिखो मल्टीनेशनल कंपनी जिसका एक से अधिक देशों में उत्पादन पर स्वामित्व नियंत्रण होता है, जिसका एक से अधिक देशों में, यानी वन प्लस होगा, ठीक है, उत्पादन पर स्वामित्व प्लस नियंत्रण, ठीक है, वो क्या कहती है बच्चों, मल्टीनेशनल कंपनीज। अगला लिखना है आपको मशीन, भवन, भूमि आदि उपकरणों पर निवेश क्या कहला, मतलब ये तो छोड़ दो, खैर ये तो कॉमन सेंस है, ये तो बना ही लोगे। अगला आपको क्या लिखना है, तीन डेफिनेशन लिखनी है, क्योंकि सिलेबस में भी ये कभी कभी डेफिनेशन के रूप में आता है, तो वो इसको देखना है। एक तो आप लोग लिखो वैश्वीकरण की परिभाषा, ग्लोबलाइजेशन। दूसरा लिखना आपको उदारीकरण की परिभाषा, और तीसरा लिखना आपको निजीकरण, प्राइवेटाइजेशन, ठीक है, और ये लिबरलाइजेशन, निजीकरण। इन तीनों की क्या लिखोगे, परिभाषा लिखो। और जैसे ही हम लोग इनको मतलब इकोनॉमी, ये तीन चार यानी पांच यानी टेंथ कंप्लीट हो जाएगा इकोनॉमी, ठीक है। आज की क्लास से आपका इको टेंथ भी कंप्लीट हो गया, एनसीईआरटी आपको देखने की जरूरत नहीं है। पहला लिखो वैश्वीकरण, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध व तीव्र एकीकरण, यानी आपने एक से अधिक देशों के साथ जो संपर्क स्थापित किए, पहले ऐसा नहीं हुआ करता था, सबकी अपनी बाउंड्री थी, क्लोज रहती थी, अब तो सब ओपन है, जब चाहे जहां चले जाओ, एक देश से दूसरे देश, इकोनॉमिक जो गतिविधियां हो रही है, खेल की गतिविधियां हो रही, सिनेमा, मनोरंजन, टैक्स, सब चीजें हो रही, ठीक है। तो ये वैश्वीकरण है। तो एक या एक तो लिखो, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध एवं तीव्र एकीकरण ही वैश्वीकरण है। दूसरा उदारीकरण लिखना है, सरकार द्वारा सरकार द्वारा व्यापारिक गतिविधियों में अवरोध ऑब्लिक प्रतिबंध हटाना। पहले क्या होता था, व्यापार करने के लिए सरकार कई टाइप की रिस्ट्रिक्शन से लगाती थी, लाइसेंस नहीं देती थी, ओके, पहले नियम बना देगी अपनी कंपनी में इतने ही लोग रखोगे, इतना ही उत्पादन कर सकते हो, पर डे यही क्षमता रखोगे, यानी एक प्रकार से इन क्षेत्रों में आपका उत्पादन नहीं किया करने दिया जाएगा। तो अब इनको हटा के, यानी व्यापारिक सरकार द्वारा व्यापारिक गतिविधियों से अवरोध ऑब्लिक प्रतिबंधों को हटाना ही क्या कहलाता है, उदारीकरण यानी लिबरलाइजेशन। और तीसरा लिखो निजीकरण। निजीकरण में लिखना है सरकार द्वारा स्वामित्व निजी हाथों में देना। जब सरकार अपने शेयर देती है प्राइवेट सेक्टर को, यानी प्राइवेट सेक्टर भी जहां पर काम करता है उसको बोलते हैं निजी सेक्टर, ठीक है। अगला लिखो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे, ठीक है। अगले विश्व व्यापार संगठन इसको बोलते हैं। अगला लिखो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय जेनेवा, और जेनेवा कहां पड़ता है, स्विट्जरलैंड में, ठीक है, स्विट्जरलैंड में पड़ता है। अगला लिखो विश्व व्यापार संघ जो डब्ल्यूटीओ अस्तित्व में किस संधि से आया, डब्ल्यूटीओ की अस्तित्व किस संधि से आया, मारे के मारेकस संधि, यानी मारेकस संधि या मारेकस एग्रीमेंट इसको बोलते हैं, मारेकस समझौते के बाद, मारेकस समझौता, और इसके बाद ही ये अस्तित्व में आया, शायद 1994 के आसपास हुआ होगा, ठीक है, उन्नीस सौ चौरानवे के आसपास मारेकस समझौता हुआ था, उसी से डब्ल्यूटीओ क्या आया था, अस्तित्व में आया था, विश्व व्यापार संगठन। इसका मुख्य काम लिखो, वैश्विक मुख्य काम लिखो, वैश्विक व्यापार को उदार बनाना, वैश्विक व्यापार को उदार, लिबरल, ठीक है, बनाना इसका मुख्य काम है, ठीक है। अगला लिखो, डब्ल्यूटीओ का पूर्व <clears throat> पूर्ववर्ती रूप क्या है? डब्ल्यूटीओ का पूर्ववर्ती रूप, इसको बोलते हैं GATT, G A T T. GATT का फुल फॉर्म भी आता है पेपर में, general agreement on tariff and trade. Full form लिख लेना, general agreement on tariff and trade, general agreement on tariff and trade. और इसको गैट की स्थापना भी लिखो, जी ए टी टी की स्थापना 1948 में अस्तित्व में आया था। डब्ल्यूटीओ का ओल्ड रूप है और डब्ल्यूटीओ की स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पिचानवे, जेनेवा स्विट्जरलैंड में मुख्यालय, वैश्विक व्यापार को उदार बनाना काम, मारे के समझौते से अस्तित्व में आया, पूर्ववर्ती रूप इसका गैट है, ठीक है। अगला लिखो आपको, उपभोक्ता संरक्षण एक्ट यानी कंज्यूमर जो प्रोटेक्शन एक्ट है वो कब अस्तित्व में आया था? 1986 में। अब तो खैर 2019 में संशोधन वगैरह भी हो चुका है। तो लिखो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट CPA कब अस्तित्व में आया था? 1986। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब अस्तित्व में आया था? 1986 में अस्तित्व में आया था। और इसमें जिला न्यायालय और उसके अलावा जो स्टेट लेवल पे होते हैं या फिर से सेंट्रल लेवल पे होते हैं, उसकी क्या लिमिट है, करंट अफेयर से अपडेट करोगे, खुद ही करोगे, ठीक है। तो एक चीज यहाँ पे ब्रैकेट में लिखो, अपडेट करनी है आपने। क्या अपडेट करनी है? जिला लेवल पे कितने रुपए तक के मामले, ठीक है, राज्य स्तर पे मामले कितने रुपए तक के, केंद्र तक पे, ठीक है। मेरे ख्याल से कहीं पचास, पाँच, पचास हजार, पाँच, पंद्रह इतने तक होगा, पाँच करोड़ बीस करोड़ इस टाइप का कुछ होगा, चेक कर लेना इसको, एक करोड़ से या दस करोड़ तक का कुछ मामला होगा शायद। राज्य में एक करोड़ से के तक के मामले देखे जाते हैं और इसमें केंद्र में शायद दस करोड़ तक, मैं कंफर्म हूँ नहीं, अपडेट आपको करना है, इसको अपडेट करना है, ठीक है। तो ये कब आया था? 1986 में। इसमें दो तीन चीज़ कॉमन थी बच्चों, क्या? एक तो एक क्वेश्चन और लिखो, RTI act, right to information, अक्टूबर 2005 का है, ठीक है। यानी राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट कब का है? अक्टूबर 2005 का। ये भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। आरटीआई एक्ट कब का है? अक्टूबर 2005 का। इसमें कई चीजें दे रखी थी इन लोगों ने, जैसे आरटीआई जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है, इसमें दो तीन चीजें आई थी। एक प्रतिनिधित्व का अधिकार दिया गया था, सूचना का अधिकार दिया गया था, आप सूचना पूछ सकते थे कहाँ बनाए क्या बनाए। इसके अलावा चयन का अधिकार दिया गया था, यानी आप उसको चेक कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शन होगा कि आप ये ये प्रोडक्ट लें या ये प्रोडक्ट लें, ठीक है। और क्षतिपूर्ति निवारण का अधिकार, इसके अंदर लिख लीजिए क्या क्या अधिकार दिए गए थे कंज्यूमर को। एक आरटीआई अधिकार दिया था, राइट टू इंफॉर्मेशन है, ये आरटीआई नहीं है, वो अलग आरटीआई है, इस प्रो, इस प्रोडक्ट के बारे में आरटीआई। दूसरा लिखो इसमें क्षतिपूर्ति का अधिकार, क्षतिपूर्ति निवारण, यानी किसी को नुकसान हो गया, कहीं किसी ग्राहक को ठग वग दिया तब, ठीक। तीसरा इसके अलावा देखो चयन का अधिकार, आपको ऑप्शन मिलेगा कि आपको लेना क्या है, चयन का अधिकार। और अंतिम लिखो आपने चयन के अधिकार के बाद क्या लिखोगे इसमें, प्रतिनिधित्व का अधिकार, क्या लिखोगे, प्रतिनिधित्व का अधिकार, तो का अधिकार, ठीक है। ये था आपका इकोनॉमी का टेंथ की क्लास भी कंप्लीट होगी। अब जैसे आप कहा यार सर एक चीज बताओ, हम बहुत अच्छे से मतलब हमारी प्लानिंग बनी है, हम सोच रहे हैं कि दोनों जो है इस बार पटवारी बन के शादी वादी कर लेंगे, बढ़िया है। अब वीडियो वीडियो तो हुआ नहीं हमारा, या उससे पहले कनिष्ठ सहायक छोड़ो सर, अब जाना है तो थोड़ा ढंग की पोस्ट पे चले जाते हैं। आप एक काम करो, इकोनॉमी तो चलो हम दोनों तैयार कर ही लेंगे, आप थोड़ा उत्तराखंड अलग से पढ़ा दो, मतलब स्पेशल क्वेश्चन जिसको कहते हैं। मैंने कैसे स्पेशल सर, ऐसे पढ़ाइए जिससे कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। मैंने कहा चल ठीक है, हो जाएगा तेरा सिलेक्शन। अगला क्वेश्चन लिखो, उत्तराखंड नदी घाटी विकास एवं प्रबंधन एक्ट का अस्तित्व में आया था। उत्तराखंड नदी घाटी, उत्तराखंड नदी घाटी विकास व प्रबंधन एक्ट, विकास व प्रबंधन एक्ट कब अस्तित्व में आया था? 2005 में, ठीक है। यानी Uttarakhand river valley development and management act, Uttarakhand river valley development and management act, ठीक है, कब अस्तित्व में आया था? 2005 का एक्ट है। इसी के तहत आपका एक बहुत बड़ी प्राधिकरण बनाया गया था, भागीरथी नदी घाटी विकास प्राधिकरण, इसी के तहत बना था। तो लिखो भागीरथी नदी घाटी, भागीरथी नदी घाटी विकास प्राधिकरण, विकास प्राधिकरण किसके तहत बना था? इसके तहत बना था, लिखो ये इसके तहत आंसर लिखो UKRV D and M act के तहत बना था, ठीक है, इस एक्ट के तहत बना था, ये आपने लिखना है। अगला क्वेश्चन लिखना है, उत्तराखंड भेड़ व ऊन विकास बोर्ड, यानी उत्तराखंड भेड़ व ऊन विकास बोर्ड की स्थापना लिखो, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, उत्तराखंड भेड़ व ऊन विकास बोर्ड, उत्तराखंड भेड़ व ऊन विकास बोर्ड की स्थापना आपने लिखना है, ये लिखना है 31 अक्टूबर 2003 को, ठीक है, 31 अक्टूबर 2003 को सरकार ने इसको नोटिफाई किया। इस पर गवर्नर यानी राज्यपाल ने 29 अक्टूबर 2003 को हस्ताक्षर किए। लिखो गवर्नर के हस्ताक्षर, गवर्नर के हस्ताक्षर 29 अक्टूबर 2003 को इसमें किए थे, ठीक है। इसके अलावा ये जो अगला क्वेश्चन है इसको सीप एंड वूल बोलते हैं, ठीक है। अगला लिखो, राजकीय भेड़ प्रजनन एवं अनुसंधान केंद्र पीपल कोठी चमोली की स्थापना कब हुई थी? अगला क्वेश्चन लिखो, राजकीय भेड़ प्रजनन एवं ऊन अनुसंधान केंद्र, राजकीय भेड़ प्रजनन एवं ऊन अनुसंधान केंद्र, राजकीय भेड़ प्रजनन, राजकीय भेड़ प्रजनन एवं ऊन अनुसंधान केंद्र, ऊन अनुसंधान केंद्र, ये कब बना था अपने आप में? ये है पीपल कोठी चमोली, पीपल कोठी, पीपल कोठी ब्रैकेट में चमोली कर देना, और ये बना था अपना 1950 में, 1950 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपने लिखना है, केंद्रीय भेड़ व ऊन अनुसंधान संस्थान पशुलोक की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन चौवन में। लिखो, ये केंद्रीय वाला है, ठीक है, केंद्रीय भेड़ व ऊन अनुसंधान संस्थान, ऊन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ है? पशुलोक में। और कब बना था पशुलोक में? उन्नीस सौ तिरपन चौवन में। और पशुलोक मतलब ऋषिकेश कर देना ब्रैकेट में, ठीक है। अगला आपको लिखना है उत्तराखंड जैव प्रौद्योगिकी परिषद पंतनगर यानी यूएस नगर में है। इसको कब बनाया गया था? पूर्व नाम इसका था राज्य जैव प्रौद्योगिकी कार्यक्रम, फरवरी 2003 में इसको शुरू किया गया था। लिखो उत्तराखंड जैव प्रौद्योगिकी परिषद यानी उत्तराखंड बायोटेक्नोलॉजी काउंसिल, जैव जैव क्या लिखा मैंने, उत्तराखंड जैव प्रौद्योगिकी परिषद, प्रौद्योगिकी परिषद, ठीक है, यानी उत्तराखंड बायोटेक काउंसिल, बीटीसी लिख दिया मैंने, बीटीसी वाला वो मत समझना, बीटीसी जो अलग होता है। इसको देखना, ये इसको दो तरीके से, इसका पहले नाम क्या था, पूर्व नाम, इसका पूर्व नाम लिखोगे, इसको बोला जाता था राज्य जैव प्रौद्योगिकी कार्यक्रम यानी स्टेट बायोटेक्नोलॉजी कार्यक्रम। कार्यक्रम को क्या बोलेंगे इंग्लिश में, जो भी बोलेंगे, ठीक है, यानी पूर्व नाम, उसको पूर्व नाम लिखो राज्य जैव प्रौद्योगिकी कार्यक्रम, राज्य जैव प्रौद्योगिकी कार्यक्रम। और ये शुरू हुआ था फरवरी 2003 में, फरवरी 2003 में इसको शुरू किया गया था, ठीक है, राज्य जैव प्रौद्योगिकी कार्यक्रम लिख दिया। और 2014 में इसको क्या नाम दिया गया था, बायो जैव प्रौद्योगिकी परिषद। लिखो नीचे लिखो 2014 में इसको नाम दिया गया था उत्तराखंड बायोटेक्नोलॉजी काउंसिल यूबीसी। और ये है कहां पर, पंतनगर में। कहां पर स्थित है, पंतनगर में। अगला लिखना आपको, सिडकुल की स्थापना कब हुई थी, यानी सिडकुल को कब लिमिटेड कंपनी के रूप में रजिस्टर्ड किया गया था उत्तराखंड में, सन 2002 में, ठीक है। अगला लिखना आपको, सिडकुल को कब लिमिटेड कंपनी के रूप में दर्ज किया गया था, सिडकुल को कब लिमिटेड कंपनी, लिमिटेड कंपनी के रूप में क्या किया गया था, रजिस्टर्ड किया गया था, ठीक है, ये किया गया था 2002 में, 2002 में। और अभी इसकी सात जगह शाखाएं चल रही है सिडकुल की। एक लिखो सिडकुल कहाँ कहाँ पर है, देखो एक तो सितारगंज, सितारगंज, ठीक है, दूसरा है आपका काशीपुर, काशीपुर। तीसरा आपका देहरादून, चौथा आपका हरिद्वार, पांचवा सेलाकुई, छठा कोटद्वार, सातवां रुद्रपुर होगा शायद, ठीक है, कोटद्वार, सितारगंज, पंतनगर, पंतनगर। इन सात जगहों पे आपके सिडकुल का क्या चल रहा है, कार्य चल रहा है। इन चीजों को आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। तो इन सात जगहों के नाम जैसे यूकेपीएससी पीएससी ने पूछा, इनमें से कहाँ सिडकुल नहीं है। सितारगंज ऑप्शन था, दूसरा ऑप्शन सेलाकुई था, तीसरा ऑप्शन हरिद्वार था, चौथा रुड़की था, उसमें रुड़की नहीं होगा, ठीक है। वो सात जगह भी इसकी जो मतलब ब्रांचेस चल रही हैं वो इन सात जगहों पे चल रही है, ये आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। ये था आपका डे फोर का crash course. होपफुली आपके जहन में, दिमाग में चीज़ें घुस रही हैं, आपको मज़ा आ रहा होगा। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिए। Thank you.